Good morning guys, आज का वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव हो सकता है। आज मैं दहिवेल जा रहा हूँ। दहिवेल एक टाउन है, ये धुले ज़िले के साकरी तालुका में से एक मार्केट प्लेस है और ये नेशनल हाईवे 53 से जुड़ा हुआ है। ये मार्केट प्लेस हाईवे से जुड़ा हुआ होने से दहिवेल शहर को और भी बेहतर बनाता है। दहिवेल जाने का रीज़न मैं आपसे इस वीडियो में पूरी जानकारी शेयर करने वाला हूँ, सो वीडियो में बने रहना। और हाँ, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस YouTube channel को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना और वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो लाइक ज़रूर कर देना। देखो गाइस, ड्राइविंग सीट पर मेरे बहनोई अनिल गावित देखने को मिल जाते हैं। इस YouTube channel पर मेरे बहनोई दूसरी बार दिखाई दिए हैं। पहली बार जब हम हमारी कुल देवी मोगी माता के दर्शन हेतु महाशिवरात्रि के अवसर पर दामनदरी ट्रैक बर्डीपाड़ा गए थे, उस दिन मैंने एक वीडियो बनाया था। उस वीडियो में मेरे बहनोई पहली बार नज़र आए थे। ये बड़े भाई कनीलाल है, इनको हम प्यार से कन्नू दादा कहते हैं। इस YouTube channel पर कन्नू दादा पहली बार दिखाई दिए हैं। अभी हम इस गाड़ी में कुल 4 लोग हैं। ये साइड ये काका बैठे हुए हैं, ये काका दहिवेल जा रहे हैं और आप सभी को नमस्ते कह रहे हैं और ये मैं हूँ। दोस्तों, ये लोकेशन Kondaibari ghat का है। इस घाट का नज़ारा और रास्ता सच में देखने जैसा है। देखो दोस्तों, अगर आप इस घाट के बारे में अच्छे से जानना चाहते हैं तो मैंने इसका वीडियो पहले से ही बनाया हुआ है। आप मेरे YouTube channel section में जाकर देख सकते हो। फ़िलहाल तो हम दहिवेल शहर के नज़दीक हैं, सो चलिए दहिवेल आने का रीज़न जानते हैं। सो आप इस दुकान का नाम देख सकते हो, Shri Ashapuri marbles and tiles है। यहाँ आने का रीज़न हमें टाइल्स को चेंज करना था। दरअसल मेरे बहनोई के घर का काम चालू है, तो पिछले हफ्ते इसी दुकान से टाइल्स लेके गए थे, लेकिन हमें टाइल्स की डिज़ाइन दूसरी चाहिए थी, तो हम आज फिर से टाइल्स को चेंज करने आ गए हैं और टाइल्स को चेंज भी कर लिया। देखो दोस्तों, वीडियो यहाँ पर समाप्त नहीं होता है। दोस्तों, हमने इस दुकान के मालिक से बात की और इन्होंने हमें वीडियो बनाने के लिए परमिशन दे दिया। सो चलिए इस दुकान के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। इस दुकान का शोरूम और ऑफिस देखने को मिल जाता है। देखो दोस्तों, इस दुकान का सर्विस और फैसिलिटी हमें बहुत अच्छी लगी। इनका कस्टमर से बात करने का तरीका भी बहुत सरल और अच्छा है।
कस्टमर्स के मन में जो भी सवाल होते हैं उनका निवारण अच्छे तरह से करते हैं। यहाँ से सामान खरीदने के बाद अगर कस्टमर्स को कोई प्रॉब्लम होती है तो इस दुकान से कस्टमर को पूरी सर्विस दी जाती है। उनके प्रॉब्लम्स को समझा जाता है और प्रोडक्ट की क्वालिटी भी प्रीमियम होती है। प्रोडक्ट की क्वालिटी के साथ रीजनेबल रेट मिलता है। पहली बार में हमें भी विश्वास नहीं था, लेकिन जब हम दोबारा यहाँ आए तो हमें सर्विस और फैसिलिटी अच्छी दी गई, हमारी प्रॉब्लम्स को समझा गया। सो हमने सोचा कि इस दुकान को एक्सप्लोर कर लेते हैं।
एक कलश है, ये भगवान का फोटो है,
जी,
ये कृष्णा भगवान का है।
सब टाइल्स में है ना भैया?
हाँ, सब टाइल में।
जी, सब टाइल्स में है वो सब फोटो वगैरह।
ये शिवाजी महाराज, छत्रपति शिवाजी।
छत्रपति शिवाजी महाराज, भगवान श्री कृष्ण का फोटो। देखो दोस्तों, इस दुकान का नाम Shri Ashapuri marbles and tiles है। ये दुकान दहिवेल शहर से जुड़े नेशनल हाईवे 53 पर लोकेटेड है। इस शोरूम के मालिक का मोबाइल नंबर डिस्प्ले हो रहा है, इनसे डायरेक्ट बात कर सकते हैं। ये वाले भैया यहीं पर काम करते हैं, हम इनसे जानकारी लेते हैं, सैलरी के बारे में पूछते हैं तो भैया बताते हैं कि नहीं, देखते हैं। तो बोलिए भैया, यहाँ के काम के बारे में और आपकी सैलरी।
एकदम एकदम बढ़िया काम है। 300 रुपया रोज है।
हाँ,
3 महीना हो गया मेरे को इधर काम करने का।
यहाँ का सेट कैसा है वो भी बताओ,
सेट एक नंबर है। सेट का बारे में कोई बुरा नहीं बोलूँगा मैं, एकदम बढ़िया से है। खाने पीने के सब देता है वो।
और यहाँ का दुकान का सर्विस के बारे में थोड़ा बताओ।
दुकान भी एकदम मस्त चल रहा है, उसमें कोई ये नहीं है, कम ज़्यादा भाव करके हम लोग दे देता है, एकदम होलसेल है।
देखो दोस्तों, मैं इस दुकान पर काम करने वाले स्टाफ से भी मिला। बहुत अच्छे लोग यहाँ पर काम कर रहे हैं, आपके साथ अच्छे से बात करते हैं। अब देखो आप कौन से शहर से बिलोंग करते हो। मैं महाराष्ट्र के धुले ज़िले से ये वीडियो बना रहा हूँ और ये लोकेशन साकरी तालुका के दहिवेल शहर का है।
जो हमें टाइल्स बदलने थे उनको बदल के दूसरे वाले टाइल्स ले लिए। गाड़ी में रखे ना भैया, टाइल्स गाड़ी में रख लिए ना? क्या दुकान पे ही रह गए हैं? पूछ लेता हूँ, नहीं तो फिर वापस आना पड़ेगा, क्योंकि हम अभी जमनपाड़ा से यहाँ तक कितने किलोमीटर आए रहेंगे हम लोग? 20 किलोमीटर। तो मेरे बहनों ने बताया कि हमारे गांव से और गांव से यहाँ तक कुल मिलाकर 20 किलोमीटर रहेगा। तो हम 20 किलोमीटर आए थे। यहाँ का काम हो गया है, हमारा वीडियो का शूटिंग भी हो गया है, तो अभी रिटर्न चलते हैं।
ये Kondaibari ghat जो है साकरी घाट नाम से जाना जाता है।
हाँ हाँ।
ऑल इंडिया में हर कोई ड्राइवर के मुंह पे ये घाट का नाम रहेगा साकरी घाट।
हम्म
और है ये Kondaibari ghat, मगर पूरी ऑल इंडिया में इसको साकरी घाट से जाना जाता है। और रही बात दूसरी, ये तो अभी डबल रोड हुआ, पहले ये सिंगल रोड था।
हम्म हम्म
सिंगल रोड में इतना मतलब रात को तो आदमी, मैंने सुना 20 साल पहले गाड़ियाँ चलती नहीं थी, चोर और लुटेरे भी रहते थे।
हम्म। इस घाट में
हाँ,
कितने साल हो गए रहेंगे उस?
25 साल करीब, 25 साल पहले होता था चोरी।
20 साल। अरे बाप रे।
अभी तो कोई दिक्कत नहीं, तो घाट में गाड़ी खड़ा करके सो जाओ, कोई दिक्कत नहीं।
यहाँ इस Kondaibari ghat में हमें दो ट्रक खड़े हुए मिले, तो हमने गाड़ी रोकी और नीचे उतरे और ट्रक वाले भैया से बात की। ट्रक वाले भैया की क्या अड़चन है हम इस वीडियो में एक्सप्लोर करते हैं।
गाड़ी रात को 11 बजे करीब में ब्रेक डाउन हो गया और वायरिंग जो है अपना
जी जी, शॉर्ट हो गया, शॉर्ट हो गया,
हाँ, वायरिंग शॉर्ट हो गया जी।
शॉर्ट हो गया था।
हाँ, अभी उसको मैं रात में बनाया लेकिन प्रेशर नहीं बन रहा है और प्रेशर के वजह से गाड़ी आगे नहीं बढ़ रही है।
हम्म हम्म हम्म
इसकी वजह से हम दोनों भाई गाड़ी खड़ी करके रखे हैं और अभी मिस्त्री लेके आए हैं, अभी बना रहे हैं, बन नहीं रहा है भैया, यही प्रॉब्लम है।
ठीक है भैया, आपका नाम क्या है?
भैया जो गाड़ी खराब है उनका नाम सुनील कुमार यादव है और जो गाड़ी आगे लगी है उनका नाम है अनिल कुमार यादव, दोनों सगे भाई हैं।